नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से हम लोटे हैं बिग बॉस 12 से जुड़ी लेटिस्ट अपडेट के साथ बिग बॉस में जीत के करी पहुच रही है दिपिका ककड बता दे कि बिग बॉस 12 में शादी के 6 महीने बाद एंट्री करने वाले छोटे परदे की अभिनेतरी दिपिका ककड शुरुआती खेल में बहुत ज़्यादा कमजोर साबित हुई थी लेकिन सभी परिशानियों का सामना करके दिपिका ककड आज फिनाले के करी पहुच रही है बता दे कि बिग बॉस 12 जो सीजन है इसका फिनाले आने में बहुती कम समय बचा है यानि कि बहुत ज़्यादा नजदीक है फिनाले तो सभी कंटेस्टेंट दे अपना खेल खेलना और तीजी से शुरू करना शुरू कर दिया है अपना पूरा गेम प्लान बता दे कि ट्विटर पर दिपिका ककड बहुती ज़्यादा ट्रेंड कर रही है दिपिका के सभी फैंस चाते हैं कि वे बिग बॉस 12 की विजेता बने खास बात ये है कि दिपिका शुरूात से ही शो में आगे रही है और अपने तीज तरार और आटिट्यूड जो उनका स् उससे एक अहंकारी मतलब कहलाई गई है लेकिन खास बात ये है कि दिपिका को शो के फिनाले तक ले जारी है यही उनकी बात बता दे कि बिग बॉस 12 में दिपिका ककड का शृषान से रिष्टा बनाए रखना बहुती ज़्यादा फाइदवन साबित हुआ है इस दिपिका के फैंस में दिपिका के लिए हमदर्दी पैदा हुई है दिपिका ककड और शृषान के बीच भाई बेन का रिष्टा है जो बिग बॉस के घर की अलावा बाहर भी बहुत ही अच्छा और बहुत ही सच्चे तरीके से फेमस हो रहा है बिग बॉस के घर के सभी सदस्ते ने इस रिस्ते को तोड़ने की कोशिश की लेकिन दिपिका किसी की बातों में नहीं आई बता दे कि दिपिका ककड छोटे परदे के मशूर अभिनेत्रियों में से एक है शोशल मीडिया पर इनकी जो फैन फॉलाइंग है बहुत ही जादा है इनके फैंस का ये मानना है कि बिग फिनाले भी समाथ हो चुका है तो अब जो ये सिलसिला उनका घर में रहा है या फिर जो भी उनका सफर रहा है बहुत ही जादा मज़िदार रहा है और कही न कहीं हमेशा हर एक सदस्से ने उन पर उंगली उठाई है और बहुत सारे आरोप लगाए लेकिन सोचने वाली बा कि आज वो फिनाले के बहुत जादा करीब हैं उनके फैंस चाते हैं कि वो फिनाले में जाएं और बिग बॉस की जो ट्रॉफी है उसको जीच जाएं ऐसा तो वैसे सभी के फैंस चाते हैं शिशांत की फैंस बहुत जादा है उनके फैंस भी चाते हैं शोशल मीडिया पर श पॉमिल चौदरी के फैंस हैं वो उनकी बारे में बोलते हैं कि वो विजेता बने लेकिन हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपकी क्या राय है और आपकी नजर में कौन सा कंटेस्टन सही जा रहा है और किसको आखिरकार ये ट्रॉफी मिलनी चाहिए बिग बॉस बारा कर जो खि वाचिंग टुड़ेज फर मोर न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इसके साथ साथ टुड़ेज के आपको जरूर आनलोड करें उस पर आपको हमारी सारी वीडियो नजर आएंगी इसके साथ साथ आप हमारी जितने भी शोज आते हैं या फिर जो भी